दोस्तों ये the most premium luxurious smart watch in budget segment, और ये पॉसिबल हो पाया Fireboltt की वजह से, क्योंकि Fireboltt ने अपनी एक बहुत ही तगड़े खतरनाक Smart watch को लॉन्च कर दिया है जिसका नाम है Fireboltt Quantum, और आज इसका फुल डिटेल Review होने वाला है। इसका लॉन्च प्राइस है मात्र 3000 और यहाँ पर आपको अच्छी बिल्ड क्वालिटी के साथ साथ बिल्ट इन स्टोरेज का फीचर भी मिलने वाला है। तो क्या है इस वॉच की पूरी कहानी जानेंगे इस वीडियो में। वीडियो एंड तक देखें और चैनल पर नए हैं तो भाई सब्सक्राइब कर लें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर कुछ इस तरह का बॉक्स दिया गया है जहाँ पर वॉच की डिजाइन बनी हुई मिल जाती है और यहाँ पर QR code दिया गया है जिसको स्कैन करके आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी बॉक्स को ओपन करते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले वॉच रखी हुई मिल जाती है, उसके बाद एक केबल दी गई है चार्जिंग के लिए, उसके बाद यहाँ पर काफ़ी यूनिक से एक टूल मिल जाता है। अब ये किस काम का है वो आगे आप लोगों को पता चल जाएगा। उसके बाद यूजर मैनुअल और काफ़ी सारे कार्ड्स मिल जाते हैं जिसमें आपको वारंटी कार्ड भी दिया गया है। तो यही सारी चीज़ें बॉक्स में मिल जाती हैं। बाकी अब आते हैं वॉच की तरफ और देख सकते हैं भाई काफ़ी ज़बरदस्त वॉच लग रही है। बाकी जल्दी से इसको ऑन करते हैं और फ़ोन से पेयर करते हैं, और पेयर करना काफ़ी ईजी है, बस एप्लीकेशन को ओपन करना है, उसके बाद जाना है डिवाइस में और देख सकते हैं यहाँ पर वॉच आ गई है, इस पर टैप कर देना है और आसानी से वॉच पेयर हो जाएगी। बाकी अगर आपको कॉलिंग फीचर यूज़ करना है तो आपको जाना पड़ेगा ब्लूटूथ सेटिंग में और वहाँ से भी वॉच को पेयर करना पड़ेगा, तभी आप कॉलिंग फीचर को यूज़ कर पाएंगे। तो ये रही वॉच, और सबसे पहले इसकी बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन की बात करें तो यहाँ पर डिज़ाइन काफ़ी ज़बरदस्त है और आप लोगों को पता है कि जो इंस्पिरेशन है वो कहाँ से आई है। इसकी जो डिज़ाइन है वो काफ़ी हद तक रोलेक्स से मिलती जुलती है और आप इसको सस्ती लग्जरी वॉच बोल सकते हैं। यहाँ पर जो डिज़ाइन मिलती है काफ़ी अच्छी मिल जाती है और यहाँ पर जो ऊपर का फ्रेम दिया गया है उसमें आपको डुअल टोन कलर्स मिल जाते हैं, जैसे कि मेरे पास जो है वो है रेड और ब्लैक का कॉम्बिनेशन जो कि काफ़ी मस्त लग रहा है। हालांकि इसमें आपको चार कलर्स मिलने वाले हैं, एक है ब्लैक, दूसरा है रेड ब्लैक जो कि मेरे पास है, तीसरा है ब्लू और चौथा है ग्रीन। और इसमें आपको रोटेटिंग टेकीमीटर डिजाइन मिल जाती है और इसको आप रोटेट भी कर सकते हैं। बाकी वॉच का जो लुक है वो काफी शाइनी है और कोई भी दूर से देखेगा तो भाई आकर पूछेगा कि कौन सी वॉच है। उसके अलावा स्ट्राइप की बात करें तो यहाँ पर जो पॉलिश मिलती है कहीं पर शाइनी मिलती है तो कहीं पर आपको मैट फिनिश मिल जाती है जो कि दिखने में काफी अच्छा लगता है। और यहाँ पर राइट साइड में आपको काफी बड़ी सी क्राउन बटन मिल जाती है जो कि इसके लुक को और ज्यादा इनहेंस कर देती है। हालांकि ये नॉर्मल बटन है, कोई रोटेटिंग क्राउन नहीं है। तो डिज़ाइन काफ़ी ज़बरदस्त है और इसका जो साइज़ है वो थोड़ा बड़ा है, तो ये पतली रिस्ट वालों के लिए नहीं है, जिनकी मीडियम साइज़ की रिस्ट है या फिर बड़ी रिस्ट, दोनों पे ये काफ़ी मस्त लगने वाली है। और ये उन लोगों को टारगेट करने वाली है जिन लोगों को ट्रेडिशनल वॉच ज़्यादा पसंद है। तो डिज़ाइन काफ़ी अच्छी है और बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो भाई बिल्ड क्वालिटी इसकी काफ़ी ज़्यादा तगड़ी है। इसमें आपको स्टेनलेस स्टील बिल्ड मिल जाती है, चाहे वॉच की बात करें या फिर स्ट्रैप की बात करें, दोनों की बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। और इसका जो स्ट्रैप है उसको पहनना काफ़ी ईजी है, बस इस तरह से इसको टैप करना है, दबाना है और ये आसानी से खुल जाता है। बाकी लॉक करना भी काफ़ी ईजी है, बस इस तरह से इसको प्रेस करना है और ये लॉक हो जाएगा। और यहाँ पर जो स्ट्रैप है उसका साइज़ बड़ा था, बट यहाँ पर जो बॉक्स में आपको टूल मिलता है उसकी मदद से आप स्ट्रैप को छोटा कर सकते हैं। यहाँ पर इस तरह से वॉच को रखना है और इसके नॉब को रोटेट करना है और देख सकते हैं यहाँ पर इस तरह से इसकी नीडल निकल जाती है और आप स्ट्रैप को अपने साइज़ का कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोगों को शॉप पर जाने की ज़रूरत नहीं है, आप घर बैठे ही इसके स्ट्रैप को अपने साइज़ का कर सकते हैं। ये मुझे काफ़ी सही लगा। उसके अलावा इसमें IP67 की रेटिंग मिलती है, तो लगभग 1 मीटर गहरे पानी तक इस वॉच को यूज़ कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर जो डिज़ाइन है वो ट्रेडिशनल डिज़ाइन है, बट जो फीचर्स मिलते हैं काफ़ी मॉडर्न मिलते हैं। आते हैं इस वॉच के डिस्प्ले की तरफ, तो यहाँ पर आपको काफ़ी शानदार क्वालिटी की 1.28 इंचेस की TFT display मिल जाती है, जिसमें आपको 240 बाई 240 पिक्सल्स का रेजोल्यूशन मिल जाता है। तो डिस्प्ले काफ़ी हद तक शार्प है और ब्राइटनेस की बात करें तो यहाँ पर डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा ब्राइट है, तो आउटडोर में आराम से यूज़ कर सकते हैं। बाकी बेजल वगैरह काफ़ी कम आपको मिलते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं, और आपको फुल डिस्प्ले मिलने वाली है इसमें। इसका रेस्ट वेक भी काफ़ी फास्ट और रिस्पॉन्सिव है, तो जैसे पेन को ट्विस्ट करेंगे डिस्प्ले ऑन हो जाएगी और वापस लेकर जाएंगे डिस्प्ले ऑफ हो जाएगी। और एक बार भी ऐसा नहीं हुआ कि इसने मिस किया हो, तो रेस्ट वेक यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है। बाकी वॉचेस की बात करें तो इसमें आपको बिल्ट इन 6 वॉचेस मिल जाती हैं वॉच में, और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको रोलेक्स वाले वॉचेस मिल जाते हैं जो कि काफ़ी मस्त लगते हैं। उसके बाद यहाँ पर कस्टम वॉचेस का फीचर दिया गया है, तो आप अपना फोटो लगा सकते हैं और क्वालिटी काफ़ी तगड़ी आती है जैसा कि आप देख सकते हैं। एप्लीकेशन की बात करें तो वहाँ पर भी आपको 100 से भी ज़्यादा वॉच फेसेस का सपोर्ट मिल जाता है, तो यहाँ पर वॉच फेस के बारे में आप लोगों को चिंता नहीं करनी है। अब ये जो वॉच है वो ट्रेडिशनल डिजाइन के साथ आती है, बट यहाँ पर आपको मॉडर्न फीचर्स मिल जाते हैं। जैसे कि मेन्यू में चलते हैं तो यहाँ पर आपको सबसे पहले वर्कआउट्स का फीचर दिया गया है, जिसमें आपको 10 स्पोर्ट्स मोड मिल जाते हैं जो कि आपके काम के हैं, जैसे कि आउटडोर रनिंग हो गया, उसके बाद outdoor walking, indoor running, indoor walking, काफ़ी सारे मोड्स दिए गए हैं। हालांकि इस तरह की वॉचेस को कोई भी फिटनेस के लिए नहीं लेता है, जिन लोगों को क्लासिक वॉचेस पसंद है उन लोगों के लिए वॉच होने वाली है। बट यहाँ पर आपको फिर भी काफ़ी सारे फीचर्स मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आपको 10 स्पोर्ट्स मोड दिए गए हैं और एक्यूरेसी की बात हम लोग आगे करेंगे। उसके बाद पेडोमीटर में जाएंगे तो आपने जितने स्टेप्स लिए हैं वो सब डेटा शो हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर स्लीप ट्रैकिंग, हार्ट रेट, उसके बाद ब्लड प्रेशर, ब्लड ऑक्सीजन, उसके बाद कॉल में जाएंगे तो यहाँ पर आपको डायलर मिल जाता है जहाँ से हम नंबर डायल कर सकते हैं। उसके बाद कॉन्टैक्ट्स में जाएंगे तो यहाँ पर आपको 8 कॉन्टैक्ट सिंक करने का ऑप्शन दिया गया है। उसके बाद यहाँ पर कॉल लॉग मिल जाता है और नोटिफिकेशन में जाएंगे तो यहाँ से आप नोटिफिकेशन देख सकते हैं। बाकी रिप्लाई करने का ऑप्शन नहीं मिलता है और यहाँ पर आपको हिंदी का सपोर्ट नहीं मिलता है, आप बस इंग्लिश के मैसेज पढ़ सकते हैं इसमें। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर अलार्म का फीचर मिल जाता है। उसके बाद स्टॉप वॉच, टाइमर, उसके बाद यहाँ पर म्यूजिक कंट्रोल का फीचर दिया गया है जहाँ पर आपको वॉल्यूम कम और ज़्यादा करने का ऑप्शन भी मिल जाता है। और इस वॉच में आपको 128 MB की स्टोरेज भी मिल जाती है, तो इसमें आप सॉन्ग को स्टोर करके TWS के थ्रू सॉन्ग को सुन सकते हैं। और ये फीचर काफ़ी कमाल का है जो कि बहुत ही कम वॉचेस में मिलता है, तो यहाँ पर आप वॉच के थ्रू सॉन्ग भी सुन सकते हैं। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर आपको फाइंड फोन हो गया, कैमरा कंट्रोल का फीचर मिल जाता है और आपको सेटिंग्स मिल जाती है। सेटिंग्स में चलते हैं तो यहाँ से ब्राइटनेस सेट कर सकते हैं। उसके बाद ऑटो लॉक हो गया, यहाँ से स्विच कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर ऐप का QR code मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पर डायलर मिल जाता है। उसके बाद नोटिफिकेशन यहाँ से आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं, तो आपको ऐप में जाने की जरूरत नहीं है, आप यहीं से कस्टमाइज़ कर सकते हैं आपको जिस ऐप की नोटिफिकेशन चाहिए। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी सही लगी। और यहाँ पर अबाउट हो गया, उसके बाद इरेज डेटा और पावर ऑफ का फीचर दिया गया है। तो देखा जाए तो आपको ठीक ठाक फीचर्स मिल जाते हैं। बाकी एक्यूरेसी की बात करें तो यहाँ पर इस वॉच की एक्यूरेसी भी काफ़ी तगड़ी है। मैंने सबसे पहले पेडोमीटर चेक किया और मैंने 100 स्टेप्स लिए और इसने 102 काउंट किए। उसके बाद मैंने उसी को कंटिन्यू किया और 200 स्टेप्स लिए और इसने 206 काउंट किए। तो इसका जो पेडोमीटर है वो काफ़ी अच्छे से वर्क करता है। और हार्ट रेट की बात करें तो इसका हार्ट रेट भी काफ़ी एक्यूरेट है। मैंने इसको ऑक्सीमीटर से कंपेयर किया तो देख सकते हैं जो रीडिंग आ रही है काफ़ी हद तक मैच कर रही है और इसका हार्ट रेट काफ़ी अच्छे से वर्क करता है। बाकी रही बात SpO2 की, तो यहाँ पर इसकी रीडिंग थोड़ा सा ऊपर नीचे आती है और जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ, आज भी कह रहा हूँ कि आप SpO2 के लिए वॉच पर भरोसा नहीं कर सकते हैं। तो ओवरऑल एक्यूरेसी भी आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है इस वॉच में। बाकी इसमें आपको कॉलिंग फीचर भी दिया गया है, तो यहाँ पर आप कॉल से बात कर सकते हैं, कॉल को रिसीव कर सकते हैं और कट कर सकते हैं। और इसके स्पीकर की क्वालिटी मैं आप लोगों को सुना देता हूँ, क्योंकि यहाँ पर जो स्पीकर मिलता है काफ़ी तगड़ा मिलता है।
एयरटेल में आपका स्वागत है। एयरटेल 5G plus अब लाइव है।
प्रीपेड सेवाओं के लिए।
तो स्पीकर आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है, तो आराम से आप इससे बात कर सकते हैं। इसकी कनेक्टिविटी काफ़ी सही है और मुझे कोई भी इशू देखने को नहीं मिला। और ऐप सपोर्ट की बात करें तो यहाँ पर H band app का सपोर्ट मिल जाता है, जो कि ठीक ठाक एप्लीकेशन है और आपको बेसिक सारे फीचर्स मिल जाते हैं। जैसे कि सबसे पहले पेज पर जाएंगे तो यहाँ पर आप जो जो एक्टिविटी करेंगे उसके रिकॉर्ड्स को देख सकते हैं, जैसे कि पेडोमीटर हो गया, उसके बाद स्लीप, हार्ट रेट, ये सब डेटा वगैरह शो हो जाता है। उसके बाद दूसरे पेज पर जाएंगे तो यहाँ से वर्कआउट को स्टार्ट कर सकते हैं और तीसरे पेज पर जाएंगे तो यहाँ से वॉच को कस्टमाइज कर सकते हैं। देख सकते हैं वॉच कनेक्टेड है, इस पर टैप करेंगे तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि नोटिफिकेशन हो गया, उसके बाद अलार्म, रिमाइंडर सेट कर सकते हैं, उसके बाद कॉन्टैक्ट्स को वॉच में ऐड कर सकते हैं। तो काफ़ी सारे आपको फीचर्स मिल जाते हैं और कनेक्टिविटी भी काफ़ी सही है इस वॉच की। रही बात इस वॉच के यूआई की, तो यहाँ पर आपको यूआई भी काफ़ी अच्छा मिल जाता है और लैग नहीं करता है। सबसे पहले ऊपर से स्वाइप डाउन करेंगे तो यहाँ पर कंट्रोल सेंटर दिया गया है, जहाँ पर आपको DND, उसके बाद वाइब्रेशन, इन्फॉर्मेशन, सेटिंग, ये सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद नीचे से स्वाइप अप करेंगे तो यहाँ पर म्यूजिक कंट्रोल का फीचर दिया गया है और लेफ्ट साइड से स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर आपको शॉर्टकट फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे कि स्पीड हो गया, उसके बाद blood pressure, heart rate, sleep tracking, activity, ये सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। और राइट साइड से स्वाइप करेंगे तो भी आपको वही फीचर्स मिलते हैं, लूप में दिया गया है। बाकी डिस्प्ले पर टैप करके होल्ड करेंगे तो यहाँ से वॉच फेस को चेंज कर सकते हैं और बटन को प्रेस करेंगे तो आप मेन मेन्यू में चले जाएंगे, जहाँ पर आपको सारे फीचर्स मिल जाते हैं। तो कुछ इस तरह का यूआई है जो कि अच्छा है और लैग नहीं करता है। अब लास्ट में आते हैं इस वॉच के बैटरी बैकअप पे, तो इसका बैटरी बैकअप भी काफ़ी अच्छा होने वाला है, क्योंकि इसमें आपको 350 mAh की काफ़ी बड़ी बैटरी मिल जाती है और आपको आराम से 2 दिन का बैटरी बैकअप मिल जाएगा कॉलिंग फीचर के साथ। बाकी अगर आप कॉलिंग फीचर यूज़ नहीं करेंगे तो आपको 3 से 4 दिन का बैटरी बैकअप भी मिल सकता है, जो कि काफ़ी अच्छा है। अब आते हैं वर्डिक्ट पे कि क्या इसको लेना चाहिए या नहीं। तो इसका जो लॉन्च प्राइस है वो है मात्र 2999 रुपये और इस प्राइस के हिसाब से देखा जाए तो भाई काफ़ी ज़्यादा तगड़ी वॉच है। खास करके यहाँ पर आपको जो डिज़ाइन मिलती है काफ़ी अमेजिंग मिलती है। उसके बाद बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा तगड़ी है, डिस्प्ले काफ़ी शानदार है, कॉलिंग फीचर मिल जाता है और यहाँ पर आपको स्टोरेज भी मिल जाता है, जो कि काफ़ी बड़ा फीचर है और आप लोगों को इस प्राइस में किसी भी वॉच में नहीं मिलेगा। तो वॉच काफ़ी शानदार है और अगर आप लोगों को लेना है तो ले सकते हैं, क्योंकि बाद में इसका प्राइस बढ़ जाएगा और ये आप लोगों को 4000 या फिर 4500 में मिलेगी। तो अभी के हिसाब से देखा जाए तो भाई वैल्यू फॉर मनी डिवाइस है और ये एक ऐसी वॉच है जिसमें आपको ट्रेडिशनल लुक के साथ मॉडर्न टेक्नोलॉजी मिलने वाली है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। बाकी ये वॉच उन लोगों को टारगेट करने वाली है जिन लोगों को ट्रेडिशनल वॉचेस या फिर क्लासिक वॉचेस पसंद आती हैं। बाकी कमी की बात करें तो यहाँ पर IP67 की रेटिंग मिलती है, जो कि अगर IP68 होता तो भाई मज़ा आ जाती है। उसके अलावा वॉच काफ़ी सही है और आप लोग ले सकते हैं। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर ले सकते हैं। बाकी आप लोग बताइए आप लोगों को वॉच कैसी लगी। मिलते हैं अगली वीडियो में, अपना ख्याल रखें, बाय।